किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं आप जहां भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो। परम पिता परमेश्वर से हमारी हमेशा यही कामना है। साथियों हमने दो वीडियो लगातार कंटिन्यू बनाया कि पावरफुल माइक्रोन्यूट्रिएंट हम किस तरह से तैयार करें और पावरफुल माइक्रोन्यूट्रिएंट को किस तरह से हम रख रखाव करें। उसमें कुछ साथियों के सवाल हमारे बीच में आए, उनको हमने रिप्लाई देने का प्रयास किया। एक हमारे साथी ने एक अमूमन सवाल आपका भी हो सकता है, उन्होंने सवाल किया कि क्या बकरी की मेंगनी को और जो 10 पत्ती या विभिन्न प्रकार की पत्तियों का जो है वो हम नीचे डाल दें या दाल नीचे डाल दें और पत्थर ऊपर डाल दें, तो आप बिल्कुल डाल सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। और ये माइक्रोन्यूट्रिएंट आप बना लीजिए, सभी माइक्रोन्यूट्रिएंट को आप भूल जाओगे, सभी का समावेश इसके अंदर साथियों है। आज हम बात करेंगे ENHAANCER का जो घोल है वो बनने की पहचान क्या होती है, कैसे वो बनता है, किस तरह से दिखाई आपको देगा, इस विषय पर हम बातचीत करेंगे। अब हमारे बीच में कुछ किसान साथी ऐसे हैं जो ENHAANCER का घोल बनाने में बिल्कुल गलतियां कर रहे हैं और उसका उनको उसके अनुरूप रिजल्ट नहीं मिल रहा है। कुछ साथी गलती कर रहे हैं, यानी 24 घंटे की बजाय 12 घंटे में यूज करने का कुछ साथियों ने काम किया और कुछ साथियों ने तो 7 से 8 घंटे में सुबह सुबह डाला बनाने के लिए और शाम को उसका छिड़काव कर दिया। तो साथियों ऐसा कतई ही ना करें। किस लिए पैसा लगा रहे हैं आप, किस लिए अपनी मेहनत खराब कर रहे हैं? मैंने हर वीडियो में बताया है, फोलियर स्प्रे जब भी आप करते हैं उसको 24 घंटे कम से कम आपको रखना है। 48 घंटे रहेगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 24 घंटे से पहले आपको कतई ही उसका छिड़काव नहीं करवाना है किसी भी क्रॉप्स में। आज उस घोल को किस तरह से आपको दिखाई देगा 24 घंटे के बाद, वो मैं एक वीडियो लास्ट में इसके डाल दूंगा जो मेरे खुद का स्वयं का है, और उसमें अच्छा फर्मेंटेशन भी हो रहा है और कुछ झाग भी बन रहा है। इतना नहीं कह सकते, लेकिन कुछ मात्रा में उसके अंदर झाग भी बन रहा है। वो एक सही पहचान होती है कि वो 24 घंटे में बिल्कुल सही रूप से तैयार हो चुका है, अब वो यूज करने के लायक है। किसी किसी जगह झाग नहीं बनेगा, उसका भी एक रीजन है, क्योंकि पानी का जो पीएच है वो ज़्यादा होगा तो वो बिल्कुल उसका झाग कम बनेगा, हल्का बहुत बनेगा। लेकिन 24 घंटे आपको अवश्य रखना है। और फोलियर स्प्रे जब भी आप करें तो जो भी कीटनाशक आप उसमें यूज करते हैं उसकी मात्रा जो रिकमेंड की गई है उसकी आधी मात्रा उसमें आपको मिलानी है। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, मात्रा आधी ही मिलानी है, पूरी मात्रा आपको कतई ही नहीं लेनी है।
काफ़ी किसान साथी पूरी मात्रा भी ले रहे हैं और कुछ किसान साथी ये भी गलती कर रहे हैं कि लगातार 3 दिन के बाद, 4 दिन के बाद उसका छिड़काव करने का काम कर रहे हैं। ऐसा भी नहीं करना है। कम से कम आपको 10 से 12 दिन तो क्रॉप्स को छोड़ना है जब भी आप फोलियर स्प्रे उसके अंदर करते हैं तो। इससे पहले आप दूसरा रिपीट छिड़काव मत कीजिए, और वो भी रिपीट जब ही कीजिए जब उसके अंदर आपको जिस चीज़ के लिए आपने उसमें डाला था, जिस रोग के लिए आपने उसमें डाला था, अगर उसमें हल्की बहुत कमी रह गई हो, वो ख़त्म नहीं हुआ हो, तो ही उसका रिपीट आप 12 दिन के बाद करें, अन्यथा कोई भी आवश्यकता नहीं है। हमारे द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा 3 छिड़काव और कम से कम 2 छिड़काव आपको करने हैं। इससे ज़्यादा छिड़काव आपको कतई नहीं करना है। उसमें भी बहुत शानदार ग्रोथ होगी। जो भी रोग होगा, जो भी फंगस का अटैक होगा, वो सारा पूर्ण रूप से ख़त्म करने का काम करेगा। कुछ किसान साथी उसमें गलतियां कर रहे हैं कि एक लोकल कंपनियों का जैसे कोई भी कीटनाशक लेके डालने का काम करते हैं। हमने पहले भी बताया था, जो रासायनिक खेती फार्मर करते हैं वो एक अच्छी कंपनी का, एक अथोराइज कंपनी का, एक जो भी कीटनाशक आता है वो आप लेने का काम करें। एक लोकल कीटनाशक के चक्कर में आप बिल्कुल ना पड़ें। इससे बेस्ट तो यह है कि नीम की, निम्बोली का या कनेर के पत्तों का या 10 परनी अरक अगर आपके पास हो तो वो आप डाल दीजिए, वो अच्छा रहेगा। एक लोकल मार्केट से, लोकल किसी कंपनी का अगर आप कीटनाशक लेते हैं उससे बजाय। घोल तैयार करने का तरीका वही है, आप इसको 100 लीटर में बना सकते हैं। 100 लीटर में बनाएंगे, 100 लीटर में डालेंगे तो 24 घंटे आपको रखना है। और 200 लीटर में अगर आप इसको बनाएंगे तो उसमें 2 बोतल भी अगर आप डालते हैं तो 24 घंटे रखना है। अगर एक बोतल का उपयोग करते हैं तो कम से कम 48 घंटे आप उसको रखना है, उसके बाद ही उसका छिड़काव करवाएं। और कुछ साथी एक गलती उसमें यह भी कर रहे हैं, गुड़ डालने का काम कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं करना आपको। तो मैंने कुछ चीज़ें आपको बताई हैं, इन चीज़ों का विशेष रूप से आप ध्यान रखें और शाम के समय में इसका छिड़काव करवाइए। बहुत ही शानदार रिजल्ट आपको ENHAANCER का मिलेगा। ग्रोथ अच्छी होगी, किसी भी तरह का रोग होगा वो खत्म होगा और पौधे की बनावट ही आपको अलग नजर आएगी। वेजिटेबल की बात करें उसका भी अलग, यानी वेजिटेबल में तो बहुत शानदार रिजल्ट इसमें हमने देखने को मिला है। बैंगन में, टमाटर में, बेल वाली सब्जियों में, मिर्च के अंदर, यानी काफ़ी साथियों ने किया है। और क्रॉप्स के अंदर, मूंग के अंदर कुछ साथियों ने किया है। ड्रैगन फ्रूट के अंदर हमारा एक राजस्थान से साथी हैं, उन्होंने किया है, तो बहुत शानदार रिजल्ट उसमें उनको मिला है। हमारे कर्नाटका से साथी हैं जिन्होंने पपाया के अंदर इसका उपयोग किया है, परमोग्रेनेट अनार के ऊपर इसका उपयोग किया है, बहुत शानदार रिजल्ट उसमें मिला है। वाटरमेलन के ऊपर इसका उपयोग कर्नाटका में हमारे साथी बेंगलुरु से उन्होंने किया है, बहुत शानदार रिजल्ट उनको मिला है।
तो ये नहीं, इसके परिणाम बहुत ही शानदार आपको मिलने वाले हैं साथियों। तो लगातार कंटिन्यू आप वीडियो की अपडेट देखते रहिए। और मैं आज से पहले तो कभी नहीं बोलता था, लेकिन हो सके तो मैं आप लोगों को फिर एक बार रिपीट कर देता हूँ। जो भी साथी बार बार जैसे पूछते हैं कि सर वीडियो हमें नहीं मिल रहा है, कब आपने वीडियो डाला, मैं फिर आपको बता देता हूँ, जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन उसकी जो घंटी है उसको आप दबा लीजिए। उससे आपको बेनिफिट ये होगा कि जब भी हमारी तरफ से कोई वीडियो अपलोड किया जाएगा या किसी फार्मर का किया जाएगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। साथियों, जिन भी साथियों को WasteDecomposer या एक्सपोर्ट क्वालिटी OWDC या ENHAANCER की आवश्यकता अगर साथियों को हो तो वो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं। अब लास्ट में मैं एक वीडियो इसके नीचे डाल रहा हूं, उसको आप पूरा देखें और अन्य साथियों के बीच में शेयर करने का काम करें। धन्यवाद, नमस्कार, राम राम, जय हिंद।
किसान साथियों नमस्कार। किसान साथियों, ये जो हमने घोल बनाया है ये ENHAANCER का घोल हमने तैयार किया है। ये जैसे 200 लीटर इसमें पानी हमने लिया और इसके अंदर 2 बोतल ENHAANCER की हमने डाली। अब देखिए आप इसके अंदर फर्मेंटेशन देखिए आप, सेम वैसे ही हो रहा है जैसे WasteDecomposer में होता था। और इसीलिए हम आपको बार बार कहते हैं कि आप 24 घंटे कम से कम इसको रखिए ताकि इसकी जो प्रक्रिया है वो पूरी हो जाए 24 घंटे में, उसके बाद ही आप इसको यूज़ कीजिए। अब मैं नज़दीक से आपको फ़ोटो दिखाऊंगा, देखिए आप, और इसमें हल्की हल्की आवाज़ भी आपको सुनाई दे रही होगी। ये देखिए किस तरह से पूरा, यानी अब इसको 24 घंटे हो चुके हैं, यानी 24 घंटे का प्रोसेस जो था वो पूरा हो चुका है। अब ये घोल रेडी है फोलियर स्प्रे के लिए या पानी के साथ में इसका आप उपयोग कर सकते हैं। ये देखिए, पानी के साथ में इसको आप डालिए या ड्रिप इरिगेशन करते हैं या फ्लड इरिगेशन, जो भी आप करते हैं उस विधि से आप इसका उपयोग कीजिए। उसके साथ साथ आप इसको फोलियर स्प्रे में जो भी आपने जैविक कीटनाशक या रासायनिक कीटनाशक जो भी आपने यूज़ करना है वो इसके साथ में आप उपयोग करें। जो भी चीज़ आप इसके साथ में उपयोग करेंगे उसकी मात्रा को जो है वो ये 10 गुना बना देगा, 10 गुना बढ़ा देगा। देखिए आप।